बहुत ही जायकेदार और बेहद लजीज afghani mutton की ग्रेवी बनाते हैं। ये फ्राई किए हुए Mutton के पीसेस मलाईदार ग्रेवी में बेहद लजीज लगते हैं। तो रेसिपी बनाने के लिए मैंने एक किलो Mutton ली हूँ। Mutton को डाल लेंगे प्रेशर कुकर में और इसमें डालते हैं एक चम्मच नमक, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल लेंगे। पानी बस इतना ही डालेंगे जिसमें Mutton पककर सॉफ्ट हो जाए। तो आधा कप पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और पाँच से छः सीटी आने तक इसे हम पकाते हैं, या फिर आप मीडियम फ्लेम पर पका लें इसे 30 से 35 मिनट के लिए। Mutton पककर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए, इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं काफ़ी सारा पानी रह गया है, तो हम फ्लेम को इस टाइम पर हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर पानी को सुखा लेते हैं। चम्मच चलाते हुए मैं इस पानी को नहीं सुखा रही हूँ क्योंकि Mutton की बोटियाँ काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। तो बस लास्ट में जब पानी सूखने लगे हम प्रेशर कुकर को हिलाते हुए सारा पानी सुखा लेते हैं। Mutton का सारा पानी सूख चुका है, फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। इसी तरह से इसे छोड़ देते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। Afghani mutton की ग्रेवी बनाने की तैयारी करेंगे, जिसके लिए मैं ले रही हूँ 200 ग्राम दही। ये करीब एक कप दही है। दही में हम डालेंगे आधा कप मलाई, या फिर आप पैक्ड Fresh Cream जो आती है मार्केट में वो ले लीजिए। तो आधा कप डालने के बाद दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से फेंट लेते हैं। इसके कोई लंप न रहे, बस हमें ये ध्यान रखना है। तो दोनों चीज़ें आपस में मिक्स हो गई हैं। अब हमें एक हरा मसाला बनाना है। इसके लिए ग्राइंडिंग जार में डालेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइसेस में कटी हुई, धनिया के पत्ते हैं एक कप भरकर इन्हें डंडियों के समेत डाल देंगे। आठ से दस डालेंगे लहसुन की कलियां, एक इंच का अदरक का टुकड़ा डाल लेंगे, चार से पाँच डालेंगे हरी मिर्च, पुदीने के पत्ते हैं बस दस से बारह ही हमें डालना है। प्याज का पानी काफ़ी छूटेगा तो इसलिए हम बिना पानी ऐड किए ढक्कन लगा देंगे और इस मसाले को ग्राइंड करके इसका अच्छा सा एक पेस्ट बना लेते हैं। इस मसाले को दही और मलाई का जो मिक्सचर है इसमें डाल देंगे। मसाले के साथ ही हमें डालना है एक चम्मच सफ़ेद मिर्चों का पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर। सफ़ेद मिर्चों का पाउडर ना रहे तो सिर्फ आप काली मिर्चों का पाउडर डाल लीजिए। एक चम्मच डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच है गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच है चाट मसाला, कसूरी मेथी है भुनी हुई, इसे मसल कर डाल देते हैं। नमक मैं इसमें बस आधा चम्मच डाल रही हूँ। चाट मसाला हमने डाला हुआ है, Mutton को पकाते हुए भी हमने नमक डाला हुआ है, तो अपने हिसाब से इसमें नमक डाल लीजिए। नमक के बाद डाल लेंगे इसमें एक नींबू का रस। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। दही, मलाई और मसाले एक साथ मिलजुल जाएं, इसके बाद हमें इसमें Mutton डाल देना है। तो Mutton अच्छी तरह से ठंडा हो गया है, इसे डालकर हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेते हैं।
मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए बस इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। 15 मिनट बाद Mutton जब मैरिनेट हो जाए तब हम इसे फ्राई करते हैं। तो करीब दो बड़े चम्मच Butter लेते हैं और इसी में डाल लेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। Butter अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए, इसके बाद हम मैरिनेट किया हुआ Mutton इसमें डालेंगे। तो Mutton को अच्छी तरह से झटक लेते हैं ताकि इसके ऊपर का एक्स्ट्रा मसाला निकल जाए। अब फ्लेम को लो रखना है और पहले यहाँ पर सारी बोटियों को डाल लेते हैं। फ्लेम को हाई करेंगे आप। Mutton को अब हमें फ्राई करना है इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक। अब पलट कर इसे दूसरी तरफ से भी पका लेते हैं। तो दोनों तरफ Mutton पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद हम ये फ्राई किए हुए Mutton के पीसेस सारे निकाल लेते हैं। अब इसी तेल और Butter के मिक्सचर में हमें ग्रेवी बनाना है। इस तेल और Butter के मिक्सचर में अगर आपको मसाला जला हुआ दिखे तो आप इसे निकाल लीजिए। इसी में अब हमें खड़े मसाले डालना है। तो हम डालेंगे यहाँ पर चार लौंग, चार हरी इलायची और छोटा एक टुकड़ा दालचीनी का। खड़े मसालों को तेल और Butter में अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं और फिर हमें इसमें डालना है मसाला जिसमें हमने Mutton को मैरिनेट किया हुआ था। तो सारा मसाला डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरह से खड़े मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। अब फ्लेम को मीडियम टू हाई करेंगे और मसालों को चलाते हुए हमें पकाना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर भूनते जाएंगे इसे, इसका तेल सेपरेट होने तक। इसे भूनने में करीब सात से आठ मिनट लग जाएगा। अब जितनी पतली हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी डाल देंगे। तो एक कप भरकर मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। Afghani Mutton की ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी होती है तो बस उसी हिसाब से पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद इसे मिक्स कर लेते हैं और बस एक बॉईल आ जाने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। ग्रेवी में जैसे ही बॉईल आ जाए हम फ्राई किया हुआ सारा Mutton इसमें डाल देंगे। Mutton डालने के बाद इसे ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे ढककर अब हम पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर करीब आठ से दस मिनट के लिए। फ्राई किया हुआ Mutton ग्रेवी में अच्छी तरह से पक जाए, इसके बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। तो देखें ये रोगन अलग हो चुका है और ग्रेवी अच्छी तरह से पक चुकी है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हमें देना है कोयले का धुआं। स्मोकी फ्लेवर के लिए चलता हुआ कोयला रख लेंगे। बस इसी रोगन को मैं ऊपर ले रही हूँ और इस पर कोयला रख कर ढक्कन लगा देंगे। दस मिनट बाद ढक्कन हटा लेते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल देंगे। शानदार बेहद लजीज Mutton Afghani बनकर रेडी हो गया है। लुक आप इसका देख सकते हैं, देखकर ही दिल ललचा जाए ऐसी रेसिपी ये बनती है। इस शाही अब Mutton Afghani की ग्रेवी को आप तंदूरी रोटी, रुमाली रोटी या नान के साथ सर्व कर लीजिए।